नमस्कार दनगरी न्यूस की खास पेशकरच खबर दिन बर बुलिटिन में आपका स्वागत है चलिए रुख करते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों की उप्चुनाओं से पहले भाजपा और भारती आदिवासी पार्टी के बीच होने वाले गठवंदन की तम वाले उप्चुनाओं में बाप पार्टी की ओर से बिना किसी गठवंदन के चुनाओं लड़ा जाएगा इसके साथ ही राजकुमार रौत ने यहां तक कहे डाला कि बीजेपी में मदन राठोर से उस नाम के अध्यक्ष हैं उनके कारे करता ही उनकी बात नहीं मानते हैं सा राजस्तान के मुख्यमंत्री बजनलाल शर्मा साउथ पूरिया के बाद अब जापान के दोरे पर हैं वुद्वार कोर्ट टोक्यों में उन्होंने कई कम्पनियों के साथ राउंटेबल मुलाकात की इस शहर में सीम चार दिन रहने वाले हैं यहां नीमराना दिवस पर आय भारी बारिश दर्ज की गई तो वहीं मौसम विभाग के अनुसार वैल मार्क लोग प्रेशर आजपुने अतीवर होकर डिप्रेशन बन गया है तसा वर्तमान में उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश के ऊपर बना हुआ है इसके आगामी 24 गंटों में उत्तर पच्छिमी द राइजिंग राजस्थान ग्लोबल इवेंट समिट दोजार चौबिस की तैयारियों को लेकर उद्ध्यों गए मानिच्य मंत्री राज्यवर्दन सिंग राठोड ने प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए कहा कि पिशली सरकार की गलत नीतियों का बुरा अनुभव लेकर जो यह अनुभवी अधिकारियों को लगाया है ताकि निवेशकों को परिशानी नहीं हो सकते नुकेरा गाउं की दो नाबालिक भेनों के साथ गयंग्रेप के बहुचर्चित प्रकरण को लेकर पुलिस अधिक्षक कार्याले के समक्ष चल रहा बेमियादी धर्ना आज वारता में मांगो पर सहमती बनने पर समापत हो गया धर्नारतियों के प्रतनेदी मंडल की बीकाने रेंज के पुलिस मान में दिक्षक ओम प्रकास पासवान दिला कलेक्टर काना राम वेप पुलिस अधिक्षक विकास सांगवान के साथ दिला कलेक्टरेट सबागार में वारता हुई वारता में अधिकारियों ने दो नावालिक बच्चियों की सिख्षा के साथ जन सहायोग से हर संभव मदद नियम अनुसार सरकारी सहायता दिलाने नावालिक बेहनों के पिता को संविदा पर नौकरी दिलवाने आदी मांगों पर सहमती बने 12 साल से नियुक्ति का इंतजार कर रहे फार्मसिस भरती के अभ्यारतियों का सब्र का बांच फिर से टूड़ गया आज जैपुर एक बार फिर से प्रदेश भर से सेंखडों की संख्या में पार्मसिस अभ्यारतियों ने पहले जहां स्वास्त भवन पर प्रदर्शन किया तो भूकम के जटको से एक बार फिर से देश में धरती कांपी भूकम का केंदर जहां पाकिस्तान रहा तो वहीं दिल्ली-NCR में भी भूकम के जटके महसूस किये गए इसके साथ ही राजस्थान की राज़दानी जैपुर, श्रीगंगा नगर में भी भूकम के जटके महसूस किये गए, भूकम के जटके क्योंकि चलते लोग अपने घरों से बाहर निकल गए, हाला कि भूकम के जटकों से किसी भी तरह की जन्हानी नहीं कंग्रेश नेता राहूल गांधी के बयान से सियासी बवाल मचा हुआ है, दरवसल राहूल गांधी के सिखों और आरक्षन वाले बयान पर सियासत तेज हो गई है अब ग्रह मंतरी अमिच्छा ने पलटवार करते हुए कहा कि मैं राहूल गांधी को साफ साफ कह दू कि जब तक भाजपा है तब तक ना तो कोई आरक्षन खत्म कर सकता है और ना ही कोई देश की सुरक्षा से खिलवार कर सकता है अमेरिका में राश्च्रपती पद पर होने वाले चुनाओं पर पूरे देश की नजर ठीकी हुई है तो वहीं दूसरी और राश्च्रपती पद की दौड में बने हुए डोनाल्ड ट्रम्प का बयान सामने आया है ट्रम्प ने कहा कि जो बाइडन और कमला हैरिस तक्ता मे आये हैं तब से देश की अर्थ्विवस्ता का बुरा हाल हो गया है चीन का दबदबा दुनिया में बढ़ गया है देश के अंदर आज काफी बुरे हालात है इनको रोकने में कमला हैरिस नाकाम है इसके साथ ही उपराश्च्रपती कमला है इस ने मंगलवार राज की बहस के दोरान ट्रम्प के गर्वपात प्रतिबंद नीती की आलोजना है बॉलिवड अभिनेतरी मलाइका अरोडा के पिता ने आत्मत्या कर ली है मुंबई पुलिस के अनुसार मलाइका अरोडा के पिता अनिल अरोडा ने मुंबई के बांदरा इलाके में अपने घर से छलांग 62 वर्षी अनिल अरोडा अपार्टमेंट की साथवी मंजिल पर रहते थे घटना का पता चलते ही मलाइका अरोडा के पूर्वपती अरबाज खान और पुलिस अधिकारी अभिनेतरी के घर पहुंच गए पुलिस ने श्यव को पोस्टमाटम के लिए भेज दिया है और घट